एक घने जंगल में बहुत सारी चींटियों ने एक बड़ा सा बिल बना रखा था। चींटियां अपने घर में बहुत आराम से रहा करती थी। एक दिन एक बड़ा सा सांप आकर चींटियों को घर से बाहर निकाल देता है और खुद उस बड़े बिल में रहने लगता है। चींटियों को बिल बनाने में बहुत मेहनत और समय लगा था। चींटियों को बहुत दुख हो रहा था क्योंकि सांप ने उनके घर पे कब्जा जो कर लिया था। चींटियों ने फिर हिम्मत जुटाई और मेहनत कर फिर से वैसा ही बिल बनाया। दूसरी ओर जब सांप ने देखा कि चींटियों ने पहले से ज़्यादा सुंदर बिल बनाया है तो उसने पुराने बिल को अपने सांप दोस्तों को रहने के लिए दे दिया और फिर नए बिल में रहने चला जाता है। चींटियां जब सांप को देखती हैं कि फिर से सांप उनके घर पे कब्जा करने आ गया है तो चींटियां सांप से बहुत विनती करती हैं कि वो उनको घर से नहीं निकाले। एक चींटी बोलती है,
हमने ये घर बहुत ही मेहनत से बनाया है। इसमें हमें बहुत समय लगा है। आप हमें यहाँ रहने दें। कुछ ही दिन में मौसम भी खराब होने वाला है। हमारे पास रहने को कोई जगह नहीं होगी।
फिर सांप बोलता है,
मुझे इससे कोई लेना देना नहीं है। तुम लोगों को जहाँ रहना है रहो, मुझे बस इसी नए घर में रहना है। अब यहाँ से चली जाओ तुम लोग, वरना मारी जाओगी।
चींटियां परेशान होकर चली जाती हैं। सारी चींटियां एक जगह इकट्ठा होकर आपस में बात करती हैं। एक चींटी बोलती है,
हमें चलकर पास वाले गांव में रहना चाहिए और वहीं पर अपना घर बनाना चाहिए। अगर सांप वहाँ आएगा तो गांव वाले उसको नहीं छोड़ेंगे।
ऐसा सोचकर सारी चींटियां पास के गांव में चली जाती हैं और वहीं पर अपना बिल बनाती हैं। चींटियां अब खुशी-खुशी गांव में रह रही होती हैं। कुछ दिन बाद सांप वहां भी आ जाता है और चींटियों को बाहर कर खुद बिल में रहने लगता है।
चींटियां गांव के मुखिया के पास जाती हैं और वहां जाकर उनको सारी बात बताती हैं कि कैसे सांप उन्हें परेशान कर रहा है। गांव का मुखिया और गांव के अपने और साथियों को लेकर बिल के पास जाता है। सभी लाठी से बिल के अंदर हमला करते हैं, पर बिल गहरा होने के कारण लाठी सांप तक नहीं पहुंच रही होती है। गांव वाले बिल में आग लगा देते हैं, जिसके कारण सांप बाहर आ जाता है। फिर लाठी से गांव वाले सांप को मार देते हैं। सभी मिलकर बिल में लगी आग बुझाने के लिए उस पर पानी डालते हैं। चींटियां फिर से बिल में खुशी-खुशी रहने लगती हैं। इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि अगर सूझबूझ से काम लिया जाए तो हम अपने से कई ज़्यादा शक्तिशाली दुश्मन से भी जीत सकते हैं।